तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होगे और अपनी स्टडी को बहुत अच्छे से कंटिन्यू कर रहे होगे। तो मैं आज की लाइव क्लास को लेकर के आ गया हूँ आप सब के लिए, जहाँ पर मैं बात करूँगा टॉप टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर जो रिलेटेड है मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से, यानी कि आधुनिक भारत के इतिहास से। इतिहास के तीन पोर्शन हैं जो हमें UPSC, UPPSC या फिर तमाम सारी छोटी परीक्षाओं के लिए पढ़ने हैं। उनमें हमें पहले पढ़ना है प्राचीन इतिहास, फिर हमें पढ़ना है मध्यकालीन इतिहास और उसके बाद हमें पढ़ना है आधुनिक इतिहास। अगर आप UPSC या फिर स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो आपको आज़ादी के बाद का भारत भी पढ़ना है, जिसमें आज तक की करंट अफेयर्स भी शामिल होती है। दोस्तों, कल दोपहर 12 बजे संभवतः मैं एक लाइव सेशन आपके लिए लेकर के आने वाला हूँ। खास तौर से ये सेशन बिगिनर्स के लिए है और जिन लोगों ने अभी हाल ही में तैयारी शुरू की है, प्रिपरेशन शुरू की है या शुरू करना चाह रहे हैं, उन सभी लोगों के लिए ये सेशन होगा, जिसमें मैं बात करने वाला हूँ कि तैयारी को कैसे शुरू करें। तो उसमें तमाम सारे जो विशेषज्ञ हैं, साथ ही साथ जो जिन लोगों ने सफलता हासिल की हुई है UPSC में, UPPSC में या फिर स्टेट पीसीएस में, तमाम सारे स्टेट पीसीएस में, उन लोगों ने जो गुर सिखाए हैं, जो गुर साझा किए हैं, उन तमाम सारे इंटरव्यू पर आधारित, तमाम सारी पुस्तकों पर आधारित जो एक ऑब्जर्वेशन है, जिस पर मैं बात करने वाला हूं कि तैयारी कैसे शुरू करें। तो कल दोपहर 12 बजे रियल टाइम लाइव क्लास में जुड़ना ना भूलें, UPSC PRIME TIME पर, जहां पर आज की लाइव क्लास आप देख रहे हैं। तो मैं आज टॉप टेन क्वेश्चंस पर बात करने वाला हूं। नए लोगों, जो लोग आज नए पहली बार लाइव क्लास देख रहे हैं, दो इन्फॉर्मेशन हैं उनके लिए। मैं क्वेश्चन पढ़ने के बाद मैं आपको दस सेकंड का टाइम देने वाला हूं, जहां पर आपको ए, बी, सी या फिर डी टाइप करना होता है। आपको क्वेश्चन नंबर आगे जरूर टाइप करना होता है। फिफ्टी वन क्वेश्चन के साथ हम स्टार्ट कर रहे हैं, तो आप फिफ्टी वन की जगह पर एक भी लिख सकते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और दस लिखना है। तब उसके आगे आपको ए, बी, सी या फिर डी टाइप करना होता है। तो सभी लोगों का स्वागत है, good evening to all of you guys, और सभी लोगों का स्वागत है YouTube channel UPSC PRIME TIME पर, जिसके माध्यम से आज की लाइव क्लास को आप देख रहे हैं। सारी जो इन्फॉर्मेशन है, Pdf फाइल्स हैं, ग्रुप लिंक्स हैं, सब डिस्क्रिप्शन में ऐड है। टाइम मैं आपका बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करूंगा, वहां से आप जाकर के जुड़ सकते हैं, Pdf फाइल डाउनलोड कर सकते हैं, बाकी सारी इन्फॉर्मेशन पा सकते हैं। किसी भी इनिशियल इन्फॉर्मेशन के लिए आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो पहले क्वेश्चन के साथ में मैं आज की लाइव क्लास को स्टार्ट कर रहा हूँ। जिन लोगों ने लाइव क्लास को लाइक नहीं, नहीं किया है, वो लोग लाइव क्लास को लाइक कर दें और अपने बहुमूल्य सुझाव मुझे कमेंट करके बताएं। तो पहला क्वेश्चन मैं यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ। साइमन कमीशन किस वायसराय के कार्यकाल के दौरान भारत आया था? साइमन कमीशन के बारे में हम देखते हैं, उसकी का विरोध करते हुए लाला लाजपत राय जी के सर में चोट लग जाती है और उनकी मौत हो जाती है। जिसके बाद में क्या होता है कि जो लाला लाजपत राय होते हैं, घायल अवस्था में एक बात कहते हैं कि मेरे सर पर पड़ी हुई एक एक लाठी ब्रिटिश साम्राज्य के ताबूत में एक एक कील सिद्ध होगी। वो साइमन कमीशन किस वायसराय के समय में भारत आया था, आपको ये बताना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है। कॉपी पेन लेकर के बैठिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वन लाइनर नोट्स बनाते जाइए। ऑप्शन ए है लॉर्ड इरविन, ऑप्शन बी है लॉर्ड चेम्सफोर्ड, ऑप्शन सी है लॉर्ड विलिंगटन या फिर ऑप्शन डी है लॉर्ड लिनलिथगो। तो आपको बताना है साइमन कमीशन किस वायसराय के कार्यकाल में भारत आया था। एक लिख करके फिर ए बी सी या फिर डी टाइप करके बताइए, इरविन, चेम्सफोर्ड, विलिंगटन या फिर लिनलिथगो, कौन था वह वायसराय जिसके कार्यकाल में साइमन कमीशन भारत आया था। तो पहले प्रश्न के साथ में ए बी सी या फिर डी लिख दीजिए। सभी लोगों को गुड इवनिंग एंड वेलकम. तो ए बी सी और डी लिखिए 51 के साथ में या फिर 1 के साथ में, और बताइए साइमन कमीशन किसके कार्यकाल में भारत आया था। आपको मैं 10 सेकंड का टाइम दे रहा हूं, फटाक से आंसर टाइप कर दीजिए। तो दोस्तों तब तक मैं साइमन कमीशन के बारे में आपको खास एक बात ये भी बता देता हूं कि साइमन कमीशन का विरोध क्यों किया जा रहा था, क्योंकि जो साइमन कमीशन था दरअसल दोस्तों साइमन कमीशन को इसलिए बनाया गया था ताकि वो भारत में आकर के कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों की जांच कर सके, कुछ इंपॉर्टेंट जो घटनाएं घट गई हैं उनकी जांच कर सके। लेकिन भारत की घटनाओं की जाँच करने के लिए आने वाले आयोग में एक भी भारतीय सदस्य नहीं था। द रीजन बिहाइंड उसका जो विरोध हो रहा था वो ये था कि इसमें एक भी भारतीय सदस्य नहीं था और आ रहा था ये भारत में होने वाली घटनाओं की जाँच करने के लिए, इसलिए इसका विरोध हो रहा था। तो दसवें प्रश्न का सही जवाब क्या है हम यहाँ से देख लेते हैं। तो हमारे दसवें प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए लॉर्ड इरविन। तो जो साइमन कमीशन था वो किस वायसराय के कार्यकाल में भारत आया था? वो आया था लॉर्ड इरविन के कार्यकाल में। तो पहले प्रश्न का सही जवाब है option A Lord Irwin. Lord Irwin को 3 अप्रैल 1926 को भारत का वायसराय और गवर्नर जनरल बनाया गया था। 1927 ईस्वी में ब्रिटिश सरकार ने सर स्टेफोर्ड क्रिप्स की अध्यक्षता में साइमन कमीशन का गठन किया था। इस आयोग का उद्देश्य 1919 के सुधारों का अध्ययन करना था। तो दोस्तों ये हो गई बात पहले प्रश्न की। साइमन कमीशन लॉर्ड इरविन के समय में आया था। इरविन को 3 अप्रैल 1926 का 26 में भारत का वायसराय और गवर्नर जनरल बनाया गया था। 1927 में ब्रिटिश सरकार ने सर स्टेफोर्ड क्रिप्स की अध्यक्षता में साइमन कमीशन का गठन किया था। ये फैक्ट आपको याद रखना है, साइमन कमीशन का अध्यक्ष कौन था? तो वो थे सर स्टेफोर्ड क्रिप्स। और ये आ क्यों रहे थे? ये जो 1919 के सुधार थे उनका अध्ययन करने के लिए भारत आ रहे थे। तो ये हो गई पहले प्रश्न की बात। अब बढ़ते हैं हम अपने दूसरे प्रश्न की तरफ और देख लेते हैं हमारा दूसरा प्रश्न क्या है। दोस्तों हमारा दूसरा प्रश्न है मुस्लिम लीग से। मुस्लिम लीग के किस अधिवेशन में मोहम्मद अली जिन्ना ने बांटो और छोड़ो का नारा दिया था? तो जैसे हम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़े हुए तमाम सारे नारे जो अधिवेशन हैं उनसे जुड़े हुए क्वेश्चंस सारी चीज़ें हम देखते रहते हैं। मुस्लिम लीग से अभी तक ज़्यादातर जो अधिवेशन हुए हैं उनसे जुड़े हुए क्वेश्चंस नहीं पूछे गए। ऐसे में ये पोर्शन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैं इस इस पोर्शन पर आजकल ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ, क्योंकि मॉडर्न हिस्ट्री में यहाँ से क्वेश्चन बनने की अब संभावना ज़्यादा है। तो मुस्लिम लीग के किस अधिवेशन में मोहम्मद अली जिन्ना ने बांटो और छोड़ो का नारा दिया था? ऑप्शन ए है लखनऊ अधिवेशन 1931, ऑप्शन बी है कराची अधिवेशन 1933, ऑप्शन सी है लाहौर अधिवेशन 1940 या फिर कराची अधिवेशन 1943। तो लखनऊ, कराची, लाहौर या फिर कराची। लखनऊ में 1931 का अधिवेशन था, कराची में 1933 का अधिवेशन था, लाहौर में 1940 का अधिवेशन था और कराची में वापस से 1943 का अधिवेशन था। आपको बताना है मुस्लिम लीग के कौन से अधिवेशन में मोहम्मद अली जिन्ना ने बांटो और छोड़ो का नारा दिया था। लखनऊ अधिवेशन 1931 ऑप्शन ए, कराची अधिवेशन 1933 ऑप्शन बी, लाहौर अधिवेशन 1940 ऑप्शन सी, कराची अधिवेशन 1943 ऑप्शन डी। तो दो लिख करके फिर ए बी सी या फिर डी टाइप करके करके मुझे बताइए कि इससे जुड़ी हुई तमाम सारी चीज़ें क्या हैं, इस प्रश्न का सही जवाब क्या है। इसके अलावा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में जैसे उन्नीस सौ उनतीस का जो लाहौर अधिवेशन है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन रहा, प्रथम विदेशी महिला अध्यक्ष कौन रही, भारतीय महिला प्रथम अध्यक्ष कौन रही, पहले चार अधिवेशन कहाँ पर हुए, उनके अध्यक्ष कौन रहे, इस तरीके से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़ी हुई चीज़ें। इसके अलावा बेलगांव अधिवेशन है, हरिपुरा अधिवेशन है, त्रिपुरी अधिवेशन है, गांधी जी ने किस अधिवेशन की अध्यक्षता अध्यक्षता की, सुभाष चंद्र बोस जी ने किस अधिवेशन की अध्यक्षता की, ये तमाम सारे क्वेश्चन हैं जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और खासतौर से स्टेट पीसीएस में इनसे रिलेटेड क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं। तो हम फिफ्टी सेकेंड क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं, दूसरे प्रश्न का अपने जवाब देख लेते हैं कि हमारे दूसरे प्रश्न का जवाब क्या है। हमारे दूसरे प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी कराची अधिवेशन 1943। तो जो मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी 1906 में, कहाँ पर हुई थी? ढाका में हुई थी। मोहम्मद अली जिन्ना इस संगठन के एक प्रमुख नेता थे। शुरू में मुस्लिम लीग का उद्देश्य मुस्लिमों के अधिकारों की रक्षा करना था, लेकिन बाद में मुस्लिम लीग मुस्लिमों के लिए अलग देश बनाने की मांग इन्होंने शुरू कर दी थी। तो मुस्लिम लीग का गठन कब हुआ था? गठन हुआ था 1906 में। कहाँ पर? ढाका में। उसका नाम क्या था? तो उस जो जहाँ पर जिस स्कूल में स्थापना हुई थी उसका नाम था एहसान मंजिल। और कौन सा अधिवेशन था जहां पर बांटो और छोड़ो का नारा मोहम्मद अली जिन्ना जी ने दिया था? वो था हमारा कराची अधिवेशन 1943। इसलिए हमारे दूसरे प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी कराची अधिवेशन 1943। हम बढ़ते हैं अपने तीसरे प्रश्न की तरफ और देख लेते हैं हमारा आज का तीसरा प्रश्न क्या है। तीसरा प्रश्न है, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने 23 मार्च 1940 को किस स्थान पर पाकिस्तान का प्रस्ताव पारित किया था? दोस्तों इस क्वेश्चन आपने पहले सुन रखा होगा, उम्मीद है इसका आंसर आप सही कर पाएंगे। आपको बताना है जो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग है इसने 23 मार्च 1940 में कराची प्रस्ताव पारित किया था। वो कौन सी जगह थी जहां पर कराची प्रस्ताव पाकिस्तान जो सॉरी पाकिस्तान जो प्रस्ताव है वो पारित किया गया था? ऑप्शन ए है कराची, ऑप्शन बी है हैदराबाद, ऑप्शन सी है लाहौर या फिर ऑप्शन डी है लखनऊ। तो पाकिस्तान का प्रस्ताव मुस्लिम लीग ने 23 मार्च 1940 को पारित किया था। देखिए एक क्वेश्चन तो यहाँ से भी बन रहा है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा टफ बनना है कि कब पारित किया था, तो 23 मार्च 1940 को पारित किया था। आपको ये बताना है कि ये प्रस्ताव कहाँ पर पारित किया गया था, कराची, हैदराबाद, लाहौर या फिर लखनऊ। तीन लिख करके आपको ए बी सी या फिर डी टाइप करके मुझे बताना है। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने 23 मार्च 1940 को किस स्थान पर पाकिस्तान का प्रस्ताव पारित किया था? कराची में, हैदराबाद में, लाहौर में या फिर लखनऊ में। ए बी सी या फिर डी टाइप करना है आपको तिरपन के साथ में। दोस्तों काफ़ी सारे लोग कह रहे थे कि जो ये क्वेश्चंस होते हैं ये क्वेश्चंस कहाँ से पूछे जाते हैं। तो दोस्तों मैं इंटरनेट की एक अच्छी वेबसाइट इसके लिए यूज कर रहा हूँ, साथ साथ जो पर्सनल क्वेश्चंस मुझे ऐड करने होते हैं वो क्वेश्चंस मैं यूज कर रहा हूँ। तो जो ये वेबसाइट मैं यूज कर रहा हूँ इस वेबसाइट का नाम मैं आपको बता सकता हूँ। वैसे तो बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जहाँ से आप इनको जो मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से जुड़े हुए क्वेश्चन हैं उनका आप अभ्यास कर सकते हैं। मेरा उद्देश्य यह है चूँकि आधुनिक भारतीय इतिहास का एक इंपॉर्टेंट पोर्शन है और जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उनका अभ्यास करना जरूरी है। ऐसे में मैं बीच बीच में ये सीरीज लेकर के आता हूँ ताकि आपको कुछ नई चीज़ें भी जानने को मिले। बाकी जो सारे क्वेश्चन जो मैं शाम को आठ बजे लाइव क्लास में अभ्यास कराता हूँ उनके वीडियो मैं मॉर्निंग में पोस्ट करता हूँ, उनसे रिलेटेड ही होते हैं सारे के सारे क्वेश्चन। लेकिन ये क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस इसलिए होते हैं क्योंकि या तो ये परीक्षाओं के लिहाज से महत्वपूर्ण है या फिर ये परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं और डायरेक्टली अभी किसी क्लास में इनके आने की संभावना ऐसी नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन से बिखरे हुए हैं और मैं सारे टॉपिक तो एक साथ उठा करके पढ़ा नहीं सकता हूँ। ऐसे में कुछ प्रश्नों का अभ्यास करा रहा हूँ और जो जो टॉपिक धीरे धीरे करके मैं उठा पा रहा हूँ वो मैं एक लाइन से बौद्ध धर्म पढ़ लिया है, जैन धर्म पढ़ लिया है, आधुनिक भारतीय इतिहास में गवर्नर जनरल पढ़ रहे हैं हम, तो ऐसे करके मैं चीज़ों को एक साथ कंसीडर करने की कोशिश कर रहा हूँ। जो नए जुड़े लोग हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन दबा लें तो लाइव क्लास की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। मैं बता देना चाह रहा हूँ लाइव क्लास डेली आठ बजे शाम को होती है, जहाँ पर हम टॉप टेन या फिर टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं। व्हाट्सअप और टेलीग्राम ग्रुप में जहाँ से आपको सारे लिंक मिल जाया करेंगे, तो आप अगर आप चैनल सब्सक्राइब नहीं करना चाह रहे हैं तो वहाँ से जुड़ जाइए। व्हाट्सअप के वजह से सारे ग्रुप, पांचों ग्रुप फुल हो गए, तो Telegram link आप चूज कर लीजिएगा, वहाँ टेलीग्राम पर जाकर के आप जुड़ जाइएगा। तो तिरपनवें प्रश्न का सही जवाब क्या है अब हम यहाँ से देख लेते हैं। तिरपनवें प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी लाहौर। पाकिस्तान प्रस्ताव कौन से अधिवेशन में पारित किया गया था? तो वो था लाहौर अधिवेशन। सभी लोगों को लगभग लगभग पता था कि लाहौर अधिवेशन था। तेईस मार्च 1940 को मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान का प्रस्ताव पारित किया था। मुस्लिम लीग भारतीय उपमहाद्वीप के मुस्लिम बहुल क्षेत्रों को मिलाकर पाकिस्तान का निर्माण करना चाहती थी। पाकिस्तान का नामकरण चौधरी रहमत अली जी ने किया था। तो चौधरी रहमत अली जी जो थे उन्होंने पाकिस्तान का नामकरण किया हुआ था और 23 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान का प्रस्ताव पारित किया था। और ये जो है पाकिस्तान का प्रस्ताव कौन से अधिवेशन में कहाँ पर पारित किया गया था? ये पारित किया गया लाहौर में। इसलिए हमारे तीसरे प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी लाहौर। अब बढ़ते हैं हम अपने चौथे प्रश्न की तरफ, देख लेते हैं आज का हमारा चौथा प्रश्न क्या है। चौथा प्रश्न है हमारा, जो महात्मा गांधी गांधी जी थे इन्होंने निम्नलिखित में से किस स्थान पर हरित पुस्तिका जारी की थी? तो महात्मा गांधी जी जो थे इन्होंने किस स्थान पर हरित पुस्तिका जारी की थी, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन हैं option A Calcutta, option B Surat, option C Rajkot या फिर option D Sabarmati. Important question है, इसको आपको याद रखना है। हरित पुस्तिका इन्होंने कहाँ पर जारी की थी? महात्मा गांधी जी ने। कलकत्ता में, सूरत में, राजकोट में या फिर साबरमती में। चौवन लिख करके फिर ए बी सी या फिर डी टाइप करके मुझे बताइए इस प्रश्न का सही जवाब क्या है। कलकत्ता में उन्होंने जो है हरित पुस्तिका जारी की थी, सूरत में हरित पुस्तिका जारी की थी, राजकोट में हरित पुस्तिका जारी की थी या फिर साबरमती में हरित पुस्तिका जारी की थी। चार लिख करके ए बी सी और डी टाइप कर दीजिए। महात्मा गांधी से जुड़ा हुआ ये प्रश्न है। आप जानते हैं गांधी युग एक हमें जो UPSC और स्टेट पीसीएस है उसमें गांधी युग एक अलग से टॉपिक दिया गया है। ऐसे में गांधी जी से जुड़े हुए स्पेसिफिक क्वेश्चन बहुत सारे पूछे जाते हैं। तो ठीक है, तो चौवनवें प्रश्न के लिए मुझे लग रहा है दस सेकंड का टाइम धीरे धीरे हो रहा है फटाफट, और जिन लोगों ने टाइप नहीं किया अभी तक आंसर तो थोड़ा सा टाइम और जल्दी से टाइप कर दीजिए फटाक से। फिर हम फिफ्टी फोर्थ क्वेश्चन या फिर हमारे चौथे प्रश्न का सही जवाब देखते हैं कि हमारे चौथे प्रश्न का सही जवाब क्या है।
तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं हमारे चौथे प्रश्न का सही जवाब। हमारे चौथे प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी राजकोट। गांधी जी ने ब्रिटिश सरकार के विरोध में हरित पत्रिका कहाँ पर जारी की थी? वो जारी की थी राजकोट में। इस क्वेश्चन का नोट आप जरूर बना लीजिएगा, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं आपको बता रहा हूँ। हरित पुस्तिका इन्होंने जारी की थी कहाँ पर? राजकोट में। क्यों? ब्रिटिश सरकार के विरोध में। तो चौथे प्रश्न का इसीलिए सही जवाब हो गया ऑप्शन सी राजकोट। पांचवें प्रश्न की तरफ हम धीरे धीरे बढ़ रहे हैं, देखते हैं हमारा आज का पांचवा प्रश्न क्या है। तो हमारा पांचवा प्रश्न आज का है, साबरमती आश्रम की स्थापना महात्मा गांधी ने कब की थी? ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको बिल्कुल याद ही होना चाहिए कि साबरमती आश्रम जो था उसकी स्थापना गांधी जी ने कब की थी। ऑप्शन ए है 1910 में, ऑप्शन बी है 1912 में, ऑप्शन सी है 1915 में, या फिर ऑप्शन डी है 1918 में। तो 1910, 12, 15 या फिर 18, गांधी जी ने साबरमती आश्रम की स्थापना कब की थी? पांचवा प्रश्न है आज का हमारा, ए बी सी या फिर डी टाइप करके बताइए। साबरमती आश्रम की स्थापना 1910 में हुई, साबरमती आश्रम की स्थापना 1912 में हुई, 15 में हुई या फिर 18 में हुई। पांच लिख करके फिर ए बी सी या फिर डी टाइप कर दीजिए। जो लोग आंसर नहीं कर रहे हैं वो लोग भी आंसर करें और आंसर करने का प्रयास करें। जिन लोगों के प्रश्नों के जवाब सही हुए हैं उनको मेरी बहुत सारी शुभकामनाएं हैं। जिन लोगों के प्रश्नों के जवाब किसी कारण से भी सही नहीं हो पाए हैं उन्हें निराश होने की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल आप अभ्यास करते रहिए, साथ जुड़े रहिए और चीज़ों को बस देखते रहिए, कंसीडर करते रहिए, कानों तक जाने दीजिए, नोट्स बनाते रहिए। ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपका ज्ञान नहीं बढ़ेगा। हर रोज़ आपको 10 क्वेश्चंस में कुछ ना कुछ नया सीखने को ज़रूर मिलेगा। इसीलिए मैं कहता हूँ अगर आपको नहीं पसंद आता है आप मेरी लाइव क्लास में बिल्कुल मत पढ़िए, दोपहर की लाइव क्लास आप छोड़ दीजिए, लेकिन कम से कम आप ये प्रैक्टिस क्वेश्चन की जो सीरीज चल रही है इससे आप ज़रूर जुड़िए, अपने दोस्तों को जोड़िए, शेयर कीजिए, क्योंकि सब लोगों को इससे फ़ायदा होने वाला है। यहाँ पे मैं सिर्फ क्वेश्चन पढ़ता हूँ, आपको आंसर करने होते हैं, तो कम से कम आप आंसर करने का तो अभ्यास कीजिए, क्वेश्चन के आंसर करने का अभ्यास कीजिए। हो सकता है मेरा पढ़ाया आपको नहीं समझ में आता है, मेरा समझाना आपको नहीं समझ में आता है, क्वेश्चन तो आप क्वेश्चन के आंसर कीजिए कम से कम। तो पांचवें प्रश्न के आंसर की तरफ हम यहाँ से बढ़ते हैं। पांचवें प्रश्न का हम देख लेते हैं सही जवाब। तो बिल्कुल पांचवें प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी 1915। साबरमती आश्रम की स्थापना गांधी जी ने की थी 1915 में, इसलिए पांचवें प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी 1915। साबरमती आश्रम अहमदाबाद में साबर नदी के नदी के जो साबरमती नदी है इसके किनारे है। 17 जून 1917 को यह बन करके तैयार हुआ था। मार्च 1930 में दांडी यात्रा की शुरुआत साबरमती आश्रम से ही हुई थी। इसके इस अब आ, कुछ लोग कहते हैं कि आ, जो वेबसाइट है उसका यूज आप क्यों कर रहे हैं। हालांकि किसी ने ऐसा मुझे कहानी सिर्फ एक ही मुझे मैसेज किसी का आया था कि सर आप पर्सनल जो आ, के बजाय आप वेबसाइट से जुड़े हुए जो क्वेश्चन हैं आप उनका यूज क्यों कर रहे हैं। दो दोस्त उसके पीछे बस एक ही रीज़न है, चूँकि Pdf फाइल को पीपीटी फाइल को तैयार करने के लिए बहुत सारा टाइम चाहिए और उतना टाइम नहीं मिल पाता है जिसकी हम डेली का डेली चीज़ें तैयार करें। और जो ख़ास तौर से जो इनकी जो ये वेबसाइट है जिसको मैं मेरी पसंद का कारण ये है कि इन्होंने एक्सप्लेनेशन साथ में लिखे हुए हैं, तो वो जो व्याख्याएं साथ में लिखी हुई हैं वो व्याख्याएं मैं पढ़ लेता हूँ और वो व्याख्याएं पढ़ करके मुझे अच्छा लगता है और आपका भी जानकारी इससे बढ़ जाता है। इसीलिए मैं जो व्याख्या समेत जो ये क्वेश्चन हैं इनको यूज करता हूँ। मैं खुद से भी क्वेश्चन बना सकता हूँ, लेकिन खुद से मैं क्वेश्चन बनाऊँगा फिर उनमें ये जो एक्सप्लेन जो इनका एक्सप्लेन किया गया है इन्हें इसको ऐड करना वहाँ पर मुश्किल होता है और इनको ऐड करके फिर इस पीपीटी फाइल को चलाना मुश्किल होता है। ऐसे में बस सिर्फ और सिर्फ मैं इस कंपेटेबिलिटी के लिए इसे यूज कर रहा हूँ। तो इसीलिए इस प्रश्न से हमें देखिए क्या कुछ जानने को मिला। एक तो 17 जून 1917।
को बन करके यह तैयार हुआ। इसके अलावा अगर हम देखें तो मार्च 1930 में जो दांडी यात्रा शुरू हुई है वो साबरमती आश्रम से शुरू हुई है। स्थापना इसकी की गई थी 1915 में और दो साल बाद यह बनकर के तैयार हो गया था। तो गांधी जी ने साबरमती आश्रम की स्थापना की थी 1915 में, 1917 में बनकर के तैयार हुआ और 1930 में इसे ही यूज किया गया किसके लिए, साबरमती आश्रम से जो दांडी यात्रा थी उसे वहाँ से स्टार्ट की गई थी उनके साबरमती आश्रम, ठीक है, साबरमती नदी के किनारे। छठे प्रश्न की तरफ हम धीरे धीरे बढ़ते हैं। छठा प्रश्न हमारा है, कर्नाटक के नगरों में विजयनगर साम्राज्य का सबसे स्मारक जो है वो कौन सा? तो कर्नाटक के नगरों में विजयनगर साम्राज्य का जो सबसे भव्य स्मारक है वो कौन सा है? ऑप्शन ए है हमारा गुलबर्गा, ऑप्शन बी है हमारा बेलगांव, ऑप्शन सी है हमारा गदग या फिर ऑप्शन डी है हमारा हम्पी। दक्षिण भारत के इतिहास से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है, कला और संस्कृति के पोर्शन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो बताइए छह लिख करके ए बी सी या फिर डी टाइप करके बताइए, कर्नाटक में नग, जो नगर है वहां पर विजयनगर साम्राज्य का सबसे भव्य स्मारक कौन सा है? गुलबर्गा है, बेलगाम है, गदग है या फिर हम्पी है? छह लिख करके ए बी सी या फिर डी टाइप करके फटाक से बता दीजिए इस प्रश्न का सही जवाब क्या है। मैं आप सबके आंसर्स का वेट कर रहा हूँ, फटाफट आंसर करते चले जाइए। जो लोग प्रश्नों के जवाब सही कर रहे हैं एक बार फिर से उनको मेरी बहुत सारी शुभकामनाएं और ऐसे ही आप अपनी स्टडी को कंटिन्यू करते रहिए। जिनके जवाब भी सही नहीं हुए हैं वो आत्मचिंतन आत्ममंथन करें और चीज़ों से जुड़े रहें, थोड़ा थोड़ा देखते रहें। और अगर किसी टॉपिक पर आप चर्चा करवाना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करें, मैं उस टॉपिक को जरूर कंसीडर करूंगा अगर मैंने वो नहीं पढ़ाया है तो। तो छठे प्रश्न का सही जवाब अब हम यहाँ से देख लेते हैं। बिल्कुल सभी लोगों ने इस प्रश्न का जवाब करीब करीब सही दिया है। ऑप्शन डी इसका सही जवाब है, वो है हम्पी। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुई थी तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में, हरिहर प्रथम व इसके भाई बुक्का राय प्रथम ने की हुई थी। विजयनगर साम्राज्य में चार राजवंश संगम, सुलु, तुलु व अरविदु थे। तेरह सौ छत्तीस से सत्रह सौ बहत्तर तक, सोलह सौ बहत्तर तक इन लोगों ने शासन किया था। वर्तमान में साम्राज्य के अवशेष कर्नाटक के हम्पी में हैं। अब मैं आपको बता देना चाह रहा हूँ, एक भाई ने मुझे मैसेज भी किया था कि सर साउथ की हिस्ट्री को एक अच्छी Pdf फाइल मुझे साउथ की हिस्ट्री की मिली है, मैं उसे पढ़ रहा हूँ अभी। जैसे ही मैं उसे पढ़ करके कंप्लीट कर लूँगा वहाँ से मैं अपने ऑब्जर्वेशंस और क्वेश्चंस आपको भेजना शुरू कर दूंगा। दूसरी बात क्या, साउथ की हिस्ट्री में देखिए एक एक्सप्लेनेशन छोटा सा है, लेकिन इससे कम से कम चार या पाँच प्रश्न बन सकते हैं। मैं फिर से पढ़ रहा हूँ, ध्यान से सुन लीजिए, नोट्स बना लीजिएगा। तो देखिए सबसे पहली बात है, विजयनगर में जो सबसे भव्य जो अवशेष मिलते हैं वो मिलते हैं हमें हम्पी से। पहली बात, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुई थी तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में। हरिहर प्रथम व इसका भाई जो बुक्का राय प्रथम था, तो हरिहर व बुक्का प्रथम ने मिल करके इसकी स्थापना की थी। किसकी स्थापना की थी? विजयनगर साम्राज्य की। विजयनगर साम्राज्य में चार राजवंश थे, कौन कौन था इसके अलावा हम देखें तो संगम था, सुलू था, तुलु था और अरविदु था। चार राजवंश थे, कौन? संगम, सुलू, तुलु व अरविदु। तेरह सौ छत्तीस से सत्रह सौ बहत्तर तक इन्होंने शासन किया। वर्तमान में जो ये साम्राज्य है ये कहाँ पर? कर्नाटक के हम्पी में इसके अवशेष मिलते हैं। तो इसीलिए हमारा जो छठा प्रश्न था इसका सही जवाब हो गया ऑप्शन डी हम्पी। सातवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। आधुनिक भारतीय इतिहास की एक महत्वपूर्ण घटना है चौरी चौरा कांड। आपको बताना है चौरी चौरा कांड के बाद में गांधी जी ने कौन सा आंदोलन बंद कर दिया था। आपके ऑप्शन हैं, ऑप्शन ए सविनय अवज्ञा आंदोलन, ऑप्शन बी असहयोग आंदोलन, ऑप्शन सी भारत छोड़ो आंदोलन, या फिर ऑप्शन डी है खेड़ा सत्याग्रह। तो कौन सा वो आंदोलन था जो गांधी जी ने चौरी चौरा कांड की घटना के बाद में बंद कर दिया था? ऑप्शन ए है सविनय अवज्ञा आंदोलन को, ऑप्शन बी है असहयोग आंदोलन को, ऑप्शन सी है भारत छोड़ो आंदोलन को, या फिर ऑप्शन डी है खेड़ा सत्याग्रह को। तो सात लिख करके फिर ए बी सी या फिर डी टाइप करके बताइए, चौरी चौरा कांड के बाद में कौन सा जो आंदोलन था वो गांधी जी ने बंद कर दिया था? सविनय अवज्ञा आंदोलन था, असहयोग आंदोलन था, भारत छोड़ो आंदोलन था, या फिर खेड़ा सत्याग्रह था। सात लिख करके ए बी सी और डी फटाफट टाइप करके मुझे बताइए इस प्रश्न का सही जवाब क्या है। दोस्तों एक बड़ा आंदोलन चल रहा था और जब चौरी चौरा कांड की घटना हुई जहां पर तमाम सारे पुलिस वालों को एक थाने में बंद करके आग लगा दी गई, उसके बाद में इस घटना से गांधी जी इतना आहत हुए कि इन्होंने चौरी चौरा कांड जो इसे कहा जाता है, इसके बाद में इन्होंने जो इनका आंदोलन था उसे स्थगित कर दिया था, बंद कर दिया था। वो कौन सा आंदोलन था आपको ये बताना था। देख लेते हैं हमारे सातवें प्रश्न का सही जवाब क्या है। हमारे सातवें प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी असहयोग आंदोलन। चौरी चौरा कांड की घटना के बाद में गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को बंद कर दिया था, इसीलिए सातवें प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी असहयोग आंदोलन। पाँच फरवरी 1922 को गोरखपुर के निकट चौरी चौरा नामक स्थान पर असहयोग आंदोलन के कुछ आंदोलनकारियों ने पुलिस चौकी को आग लगा दी थी। इस घटना में 22 पुलिसकर्मियों की मृत्यु हो गई थी। इस घटना से दुखी होकर गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया था। तो सातवें प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन दोस्तों क्या हुआ कि 5 फरवरी 1922 को गोरखपुर के पास में क्या किया गया, चौरी चौरा नामक स्थान पर कुछ आंदोलनकारियों ने पुलिस चौकी को आग लगा दी और जिसमें 22 पुलिसकर्मी जलकर के मृत्यु हो गई थी उनकी। इसके बाद में दुख दुखी होकर के गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया था। तो सातवें प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी असहयोग आंदोलन। और इस घटना के वापस लेने के बाद में जब गांधी जी की आलोचना की गई तो उन्होंने कहा कि मैं आंदोलन को अहिंसक बनाने के लिए किसी भी प्रकार की आलोचना को बर्दाश्त करने के लिए तैयार हूँ। तो इसीलिए हमारे सातवें प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी असहयोग आंदोलन। आठवें प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं, धीरे धीरे देख लेते हैं निम्नलिखित में किसे जो है कौन से वो आध्यात्मिक गुरु थे जिनके बचपन का नाम गदाधर चट्टोपाध्याय था। तो एक आध्यात्मिक गुरु हुए हैं जिनके बचपन का नाम था गदाधर चट्टोपाध्याय। आपको बताना है उनका वो कौन, किसकी बात हम कर रहे हैं। ऑप्शन ए Swami Vivekananda ji, option B है रामकृष्ण परमहंस जी, ऑप्शन सी है श्री अरविंदो जी, या फिर ऑप्शन डी है स्वामी प्रभुपाद जी। तो किसे गदाधर चट्टोपाध्याय कहा जाता था? रामकृष्ण परमहंस जी को, स्वामी विवेकानंद जी को, श्री अरविंदो जी को, या फिर स्वामी प्रभुपाद जी को। तो आठ लिख करके फिर ए बी सी या फिर डी टाइप कर दीजिए। और ये अपने टाइप में एक अलग प्रकार का प्रश्न है, जरूर आप इसका आंसर कर पाएंगे। अगर आपने कहीं पर भी मॉडर्न हिस्ट्री की कोई कक्षा छः सात आठ वाली किताब पढ़ी होगी तो वहां पर आपको इफेक्ट जरूर मिला होगा। तो बताइए फटाफट कमेंट करके कि आठवें प्रश्न का सही जवाब क्या है। किस आध्यात्मिक गुरु के बचपन का नाम गदाधर चट्टोपाध्याय था? आठ लिख करके फिर ए बी सी या फिर डी टाइप कीजिए फटाक से। दस सेकंड का टाइम मैं आपको दे रहा हूँ। स्वामी विवेकानंद जी, रामकृष्ण परमहंस जी, श्री अरविंदो जी या फिर स्वामी प्रभुपाद जी, किस आध्यात्मिक गुरु के बचपन का नाम गदाधर चट्टोपाध्याय था? तो हम देख लेते हैं हमारे अट्ठावनवें प्रश्न प्रश्न का सही जवाब क्या है। तो हमारे अट्ठावनवें प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी रामकृष्ण परमहंस जी।
आध्यात्मिक गुरु व योगी रामकृष्ण परमहंस के बचपन का नाम था गदाधर चट्टोपाध्याय और ये स्वामी विवेकानंद जी के गुरु थे। उन्हीं के नाम पर स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। प्रश्न ये बहुत बार पूछा गया है कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी, तो ये रामकृष्ण परमहंस जी ने नहीं की थी, ये की थी इनके शिष्य स्वामी विवेकानंद जी ने। तो रामकृष्ण परमहंस जी के बचपन का नाम था गदाधर चट्टोपाध्याय। अब हम नवे प्रश्न की तरफ बढ़ रहे हैं, देखते हैं हमारा नवा प्रश्न क्या है। गांधी जी ने देखिए कांग्रेस अधिवेशन की बात मैं अभी थोड़ी देर पहले आपसे कर ही रहा था, तो कांग्रेस अधिवेशन की एक जो अधिवेशन हुआ है उसकी अध्यक्षता गांधी जी ने की है। अब बताइए वो कौन सा अधिवेशन था? वो अमरावती का अधिवेशन था, बेलगाम का अधिवेशन था, नागपुर का अधिवेशन था या कराची का अधिवेशन था? मैंने आपको बता भी दिया था, नाम भी बता दिया था कि इस अधिवेशन में जो है गांधी जी थे, तो मैंने वहां पर उस अधिवेशन का नाम लिया था। तो आप बताइए गांधी जी ने कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? केवल एक ही बार इन्होंने अध्यक्षता की है। अमरावती की थी की थी, बेलगाम की की थी, नागपुर की की थी या फिर कराची की की थी? नो लिख करके ए बी सी या फिर डी टाइप करके मुझे बताइए इस प्रश्न का सही जवाब क्या है। गांधी जी ने कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता एक बार की थी? अमरावती अधिवेशन की, बेलगाम अधिवेशन की, नागपुर अधिवेशन की या फिर कराची अधिवेशन की? तो नो लिख करके ए बी सी या फिर डी टाइप करना है आपको फटाक से। आज की लाइव क्लास से आप सभी लोग जुड़े तो आप सभी लोगों का बहुत बहुत आभार और धन्यवाद। ऐसे ही लाइव क्लासेस से जुड़ते रहिए और फ़ायदा उठाते रहिए डेली नए क्वेश्चंस का। तो कल आठ बजे फिर लाइव क्लास होगी जिसके लिए आप सब तैयार रहिएगा। तो नवे प्रश्न का सही जवाब क्या है हम देख लेते हैं। तो हमारे नवे प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी बेलगाम। गांव में गांव जैसा शब्द आता है, बस आपको ये याद रखिएगा गांधी जी का ग्राम स्वराज्य। आप आप जानते होंगे, सुनते होंगे, अगर गांधी के जी के बारे में आपने सुना होगा तो गांधी जी के ग्राम स्वराज्य की जो पूरी की पूरी अवधारणा है उसमें गांव शब्द आता है और बेलगाम में भी गांव आता है। तो गांधी जी ने किस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? गांधी जी का ग्राम स्वराज्य बेलगांव। बस आपको याद रखना गांधी जी गांव से जुड़े हुए थे तो बेलगांव आपको हमेशा याद रहेगा। जैसे कल मैंने आपको पेरिस का सीन मुझे बहुत अच्छा लगता है, पेरिस किस नदी के तट पर है? सीन नदी के तट पर है, भूगोल में बताया था। विश्व भूगोल की एक पूरी श्रृंखला चल रही है जिसके यूरोप में, Europe continent, Africa continent, North America और साउथ अमेरिका, चार कॉन्टिनेंट हिंदी में मैं कवर कर चुका हूँ। मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है, एक प्लेलिस्ट बनी हुई है विश्व भूगोल के नाम से, चैनल में जाएंगे आपको वो प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वो चारों वीडियोज देख लीजिए। अभ्यास प्रश्न के नाम से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है जहाँ पर उनसे जुड़े हुए अभ्यास प्रश्न अवेलेबल है, दोनों को आप देख लीजिएगा और वहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट बहुत सारे क्वेश्चन आपके बन जाएंगे, विश्व भूगोल आपका बहुत मजबूत हो जाएगा। तो इसीलिए हमारे नवे प्रश्न का सही जवाब हो गया ऑप्शन बी बेलगांव। गांधी जी ने 1924 में कांग्रेस के बेलगाम अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। वो केवल एक बार ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन के जो हुआ है उसमें अध्यक्ष रहे थे। वो कौन सा था? बेलगांव का था। कब हुआ था? 1924 में हुआ था। तो ये हो गया हमारा नवा प्रश्न। अब बढ़ते हैं अपने दसवें और अंतिम प्रश्न की तरफ। आपको बताना है कि जहांगीर निम्नलिखित में से, जहांगीर निम्नलिखित में से किसे इंग्लिश खान कहता था? ऑप्शन ए है थॉमस रो को, थॉमस रो को, ऑप्शन बी है विलियम हॉकिंस को, ऑप्शन सी है हेनरी मिलिटन को, या फिर ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो छह आपको दस लिख करके फिर क्या कीजिए या फिर साठ लिख करके बताइए जहांगीर किसे इंग्लिश खान कहता था, किसे उपाधि दी थी, थॉमस रो को दी थी, विलियम हॉकिंस को दी थी या फिर हेनरी मिलिटन को दी थी। तो फटाफट आंसर कर दीजिए, छः, दस लिख करके फिर ए बी सी या फिर डी टाइप कर दीजिए और मुझे बताइए इस प्रश्न का जवाब, सही जवाब क्या है। तो आज की लाइव क्लास से आप सब जुड़े, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार फिर से लाइव क्लास को लाइक कर दे, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना चाहे तो कर सकते हैं, अदरवाइज अगर आप नहीं करना चाहते तो ग्रुप से जुड़ करके भी आप सारे लिंक्स पाते, पा रहे, पाते रहेंगे। तो इसके लिए आपको बिल्कुल भी निश्चिंत रहना है और कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। बाकी सारी Pdf फाइल्स आपको मिल रही हैं। अगर आपके कोई सुझाव हैं, आपकी कोई शिकायतें हैं या फिर आप किसी टॉपिक पर चर्चा करवाना चाहते हैं, अभ्यास प्रश्न की प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताएं। जैसा भी होगा, अगर रिकमेंड किया जा सकता होगा, मैंने नहीं पढ़ाया होगा तो हम उसको रिकमेंड करेंगे और चीज़ों को आगे बढ़ाएंगे। तो दसवें और अंतिम प्रश्न का जवाब देख लेते हैं। दसवें और अंतिम प्रश्न का सही जवाब है option B William Hawking Hawkins. जो विलियम हॉकिंस थे इनको जो है वो हॉकिंस सेक्टर समुद्री जहाज से भारत सोलह सौ सात में ये रवाना हुए थे और अगस्त सोलह सौ आठ में ये सूरत पहुंचे थे। और जहांगीर जो था इन्हें क्या कहा कहता था, इंग्लिश खान कहता था। इसे इन, उनको जो है क्या की हुई थी उसने, इंग्लिश खान की उपाधि दी हुई थी। इसीलिए हमारे दसवें और अंतिम प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी विलियम हॉकिंस। तो आज की लाइव क्लास से जुड़ने के लिए thank you, thank you so much, thanks for watching this live class, thank you.